दोस्तों, पिछले कुछ समय में आपने देखा होगा कि डीजल गाड़ियों को लेकर काफ़ी बहस हुई। तब ये बात समझ में आई कि पॉल्यूशन का लेवल कितना बढ़ गया है। इस बात पर भी ध्यान गया कि हाइब्रिड या फिर इलेक्ट्रिक कार्स को लेकर भारत में जो है रफ्तार बेहद कम है। जी हाँ, बाकी देश कहीं के कहीं पहुंच चुके हैं, लेकिन हमारे यहाँ are and D पर या फिर लोगों की एक्सेप्टेंस इन गाड़ियों को लेकर बहुत कम है। और शायद यही वजह है कि ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स इलेक्ट्रिक्स या फिर हाइब्रिड पर मेहनत नहीं कर रहे। इलेक्ट्रिक कार्स पर कौन मेहनत कर रहा है वो हम आपको पहले सेगमेंट में दिखा चुके हैं। हाइब्रिड कार्स में क्या हो रहा है? जी हाँ, हाइब्रिड कार्स के मामले में एक नई गाड़ी, एक लग्जरी सेडान भारत में एंटर करने वाली है होंडा की तरफ से, उनकी नई अकॉर्ड। जिस ब्रांड, जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, जिस बैच की हम बात कर रहे हैं, होंडा, इस बैच को होंडा बनाने में दो गाड़ियों का एक बहुत मेन रोल था। अगर हम आज से छः सात साल पीछे जाएं तो वो थी होंडा सिविक और होंडा अकॉर्ड। होंडा सिटी ने इस कहानी को आगे बढ़ाया, लेकिन सिविक और अकॉर्ड वॉल्यूम्स ना बना पाई और इस वजह से डिसकंटिन्यू कर दी गई। दो हज़ार तेरह में अगर मैं गलत नहीं हूं तो होंडा अकॉर्ड को डिसकंटिन्यू किया गया था, लेकिन अब ये गाड़ी कर रही है वापसी, and that too in a style. Yes, this is the rejuvenated Honda Accord hybrid. इस गाड़ी को कंप्लीट बिल्टअप यूनिट यानी कि सी बी यू के तौर पर भारत में उतारा जाएगा पच्चीस अक्टूबर। जी हाँ, इस गाड़ी की लॉन्च डेट। कीमत बहुत ज़्यादा हो सकती है क्योंकि जैसे कि हमने कहा कि सी बी यू के तौर पर इस गाड़ी को उतारा जा रहा है और इस गाड़ी एक हाइब्रिड गाड़ी है। कंपटीशन जो कि इसका बाजार में मौजूद है, चाहे वो टोयोटा की कैमरी हो या फिर फोक्सवैगन की पसात जी टी जो कि जल्द आने वाली है, या फिर स्कोडा की सुपर्ब, लेकिन सुपर्ब हाइब्रिड में मौजूद नहीं है। अगर उस कंपटीशन के इसकी तुलना की जाए तो शायद कीमत ज़्यादा होगी। वजह, इस गाड़ी को किसी भी तरीके की कोई टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा।
एट जनरेशन अकॉर्ड से अलग इस नई अकॉर्ड को ज्यादा स्लीक बनाया गया है। Large single strip chrome grille, खूबसूरत L E D headlights with D R L इस कार को परफेक्ट प्रीमियम फ्रंट देते हैं, लेकिन इसका स्लाइड प्रोफाइल डिजाइन के लिहाज से इसका सबसे बड़ा यू एस पी है। शार्प शोल्डर लाइन जो इस कार को सुप्रीम प्रेजेंस देता है। रियर पर शायद डिजाइनर्स ने ज्यादा मेहनत ना करना बेहतर समझा।
हाइब्रिड लाने के पीछे होंडा ने एक बहुत बड़ी वजह रखी है, वो ये कि होंडा दिखाना चाहता है कि एनवायरनमेंट को लेकर होंडा कितना सजग है और आगे के लिए होंडा कितना तैयार है। इस गाड़ी की अगर बात करें तो इसमें एक दो लीटर का पेट्रोल इंजन है, आईवीटेक एटकिंसन इंजन जिस जो कहते हैं, उस इंजन को जो है खास दो हाइब्रिड इलेक्ट्रिक मोटर्स के साथ कंबाइन किया गया और टोटल जो पावर आउटपुट है वो करीब दो सौ पंद्रह एच पी की है जो कि ये गाड़ी जनरेट करती है। और माइलेज भी काफ़ी इंप्रेसिव है क्योंकि हाइब्रिड की बात कर रहे हैं, तेईस पॉइंट एक किलोमीटर पर लीटर की माइलेज है जो कि इस गाड़ी से कंपनी क्लेम कर रही है, यानी कि कुल मिला के एक एफिशिएंट पैकेज। लेकिन जी हाँ, परचेसिंग कीमत की तरफ मत जाएगा क्योंकि वो जैसा कि पहले कहा कि बड़ी महंगी होने वाली है। टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे थे, ये चाबी देख रहे हैं, इस चाबी से ही शुरुआत करते हैं।
आप इस गाड़ी को प्री हीट या प्री कूल कर सकते हैं। जी हाँ, कंडीशन के हिसाब से अगर आप इस गाड़ी को अपने बैठने से पहले ही अपने लिए तैयार करना चाहते हैं तो बस एक ये Hold का बटन दबाएं, आपकी गाड़ी का इंजन स्टार्ट हो जाता है और आप जो प्रीसेट ए सी था उस हिसाब से आपकी गाड़ी कूल होके आपके लिए हो जाती है तैयार।
ज्यादातर हाइब्रिड्स में इंजन व्हील को ड्राइव करते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इलेक्ट्रिक मोटर ही फ्रंट व्हील को ड्राइव करती है, यानी कि फ्रंट व्हील और इंजन में कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है। ईवी ड्राइव मोड पर आप करीब दो किलोमीटर तक सिर्फ इलेक्ट्रिक पावर पर गाड़ी चला सकते हैं। बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी के लिए अकॉर्ड हाइब्रिड तीन मोड्स में ऑटोमेटिक शिफ्ट करता है और ये इन्फो आपको अपने डिस्प्ले पर भी दिखती है, जो कि आपको एक स्पेसशिप जैसा फील देता है।
Honda Accord के अंदर आप जैसे ही बैठते हैं, two things that come in your mind, that is luxurious and high on technology. Technology का तो इसमें इतना सब कुछ दिया गया है कि उसको बताने के लिए शायद मुझे आधे घंटे का एक नया स्पेशल प्रोग्राम करना पड़ जाएगा, लेकिन वक्त जैसा कि यह कम है तो आसान शब्दों में आपको बता देते हैं कि इस हाइब्रिड टेक्नोलॉजी में एक पेट्रोल इंजन है जिसका इस्तेमाल किया गया है जो कि दो लीटर का है, साथ में दो इलेक्ट्रिक मोटर्स इस्तेमाल किए गए हैं। एक इलेक्ट्रिक मोटर जो कि प्रपल्शन मोटर है वो क्या करता है कि वो फ्रंट व्हील को ड्राइव करता है, और दूसरा मोटर जो है जनरेटर मोटर वो बैटरी को चार्ज करता है, और साथ में एक सी वी टी गियर बॉक्स जो कि आपकी राह को आसान बनाता है। लेकिन this is the box is absolutely different from the C V T boxes जो कि हमने देखे हैं।
इंडियन मार्केट में अकॉर्ड मेनली शॉफर ड्रिवन होती है और स्पेस और लग्जरी इस अकॉर्ड की यू एस पी है, जो कि टारगेट कस्टमर्स के लिए सबसे जरूरी भी है। सोफा जैसी रियर सीट काफी लाजवाब है। व्हील बेस पुरानी अकॉर्ड से कम होने के बावजूद स्पेस की कोई कमी नहीं है। नई होंडा अकॉर्ड पूरी तरीके से एनवायरमेंट फ्रेंडली लग्जरी कार है। अकॉर्ड के कैबिन इतने साइलेंट है कि आपको दो बार सोचना पड़ेगा कि इंजन स्टार्ट है कि नहीं।
दो टच स्क्रीन है आपको जो इसमें नज़र आते हैं। जो लोअर टच स्क्रीन है वो आपका एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों के दोनों को सपोर्ट करता है। जितनी भी आपको यूजुअल गैजेट्स जो कि आपको बाकी लग्जरी कार से मिलते हैं वो सभी इसमें भी मौजूद हैं। एक डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल भी है जो कि इसमें दिया गया है, लेकिन that is different from the other cars. हाँ, सनलाइट किस तरफ से आ रही है उसके हिसाब से वो अपने आउटपुट को थ्रो करता है और वो भी कंट्रोल करता है, यानी कि टेक्नोलॉजी में एक और छोटा सा एडेड एडवांटेज। सेफ्टी का पूरा ख्याल रखा गया है। A B S, E B D, brake assist, ये सभी चीज़ें तो मौजूद हैं। उसके साथ साथ ये जो आपको दूसरा स्क्रीन दिया गया है इसमें आप आउटपुट ले सकते हैं आपके सराउंडिंग्स का। लेफ्ट हैंड साइड पर जो कैमरा लगा हुआ है उसके थ्रू आपको इस पर कंटिन्यूसली आपकी सराउंडिंग की फीड मिलती रहेगी, जो कि आपको किसी तरीके की भी लेन चेंज में काफ़ी सहायक साबित होगी। तीन ड्राइविंग मोड्स हैं जो कि इसमें दिए गए हैं। आपको इसमें इको मोड दिया गया है, आपको इसमें स्पोर्ट्स मोड दिया गया है और साथ में दिया गया है E V mode. E V mode में गाड़ी अगर चार्ज है तो करीब दो किलोमीटर तक ईवी मोड पर गाड़ी जा सकती है, लेकिन अगर बैटरी ख़त्म हो जाती है then override करके वो अपने आप हाइब्रिड यानी कि पेट्रोल या फिर दूसरे मोड पे वापस आ जाएगी गाड़ी। कुल मिला के ये हाइब्रिड गाड़ियाँ बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि ये एक सूचक होती हैं कि आने वाली टेक्नोलॉजी के साथ भारतीय मैन्युफैक्चरर्स भी तैयार हैं, भारत तैयार है, क्योंकि मोबिलिटी जो होता है वो कहीं ना कहीं कंट्री की डेवलपमेंट का और कम कंट्री की प्रॉस्पेरिटी का भी सूचक होता है और ये गाड़ियाँ उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा हैं। दुनिया भर में ऑटोनॉमस टेक्नोलॉजी पर काम होना शुरू हो गया है और भारत क्या उसके लिए तैयार है? इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ या हाइब्रिड गाड़ियाँ उसका एक पहला कदम मान सकते हैं।